कल्याण सिंह जी ने हमें कॉल किया है नागौर से। आइए जानते हैं उनके साथ किस तरह की समस्या है। कल्याण जी बताइए, किस तरह की बीमारी ने आपको घेरा हुआ है?
हाँ नमस्कार, नमस्कार साहब।
जी आदाब कल्याण जी।
हाँ हकीम साहब, आपको
जी
मेरे को 8 साल से इतना पदार्थ आता है।
हम आपको साफ तौर से सुन नहीं पा रहे, एक बार फिर से प्रश्न करें।
मेरे को 8 साल से।
ठीक है, क्या है?
8 साल से
8 साल से मेरे पापा को वो कितना कितना सबके जैसा आता रहता है बस।
क्या होता है?
जैसे बलगम आता है ना
बलगम
बलगम आता है, 8
फेफड़ों में।
बलगम बलगम, ओ हो, बलगम आता है 8 साल से।
साल से बलगम आता है।
कल्याण जी और आनंद जी, ये दो नाम बहुत मशहूर हैं। तो बड़ा परेशान हो रहा था कि आपका सवाल मुझ तक आना चाहिए। कल्याण जी आनंद जी ने फ़ोन किया है। तो बलगम का तो बड़ा अच्छा इलाज है कि एक तो गर्म प्रवृत्ति की चीज़ें खाया करें, ठंडी छोड़ दें, खट्टी चीज़ें छोड़ दें, खट्टी लोग अक्सर खाते हैं, और गर्म पानी 5 बार पिया करें। और एक बलगम का नुस्खा जो बड़ा मशहूर है कामयाबी में, वो ये है कि लिसोड़ा, उन्नाब, अलसी 100-100 ग्राम और 30 ग्राम पीपले जो आपके किचन में है, इनका पाउडर बना के एक एक चम्मच सुबह शाम आप खाया करें पानी के साथ, आपकी तकलीफ़ ठीक होना मुमकिन है।
जी, एक और दर्शक हैं अक्षय नायर जी ने हमें कॉल किया है बड़ौदा से, उनसे बातचीत करते हैं। अक्षय जी बताएं, किस तरह की परेशानी है, प्रश्न करें आप।
जी, बहुत पसीना आता है।
जी।
और <clears throat> पेट भी बढ़ रहा है आगे को।
पेट बढ़ रहा है, पसीना बहुत आता है। उम्र कितनी है आपकी?
26 साल।
26 साल। जी
जी।
हाँ देखिए, थोड़ा सा मेहनत भी किया करें, अगर नहीं करते हैं तो। पैदल चलना हर इंसान के लिए 1 घंटा ज़रूरी है, अगर आप नहीं चलते तो चला करिए। और बहुत कम उम्र है, दवा से बचें और ग़िज़ाओं से काम चलाएं। और फिर भी क्योंकि वो लोग भी सुन रहे होंगे जो इनके पास उम्र ज़्यादा है, जो उम्र के ज़्यादा हैं, तो उन्हें भी पेट कम करने के लिए देखिए, इससे भी पेट कम हो जाता है कि हम अगर 4 रोटी के खाने वाले हैं तो 2 रोटी कर दें एक वक्त में, तो इससे भी हमारा पेट कम हो जाता है। और पैदल चलने से, गर्म पानी पीने से, और दवा बतौर हम ले सकते हैं। देखिए, जैतून का नमक आता है, इसको रसायन जैतून भी कहते हैं या एस्टेक जैतून भी कहते हैं। ये नमक नमकीन नहीं होता। 100-200 ग्राम ख़रीद लें और आधा ग्राम एक गिलास पानी में मिलाएं और उसमें एक नींबू मिलाएं और रोज़ाना पी लिया करें, एक बार या दो बार, तो आपका ठीक होना मुमकिन है।
चलिए, इसी के साथ एक और दर्शक हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार जी, नाम बताएं।
हेलो,
नाम बताइए।
दुर्गा प्रसाद।
जी, स्वागत है कार्यक्रम में, प्रश्न करें आप।
हाँ, मेरा प्रश्न है, god siya मिला हमको, लेकिन कड़वा नहीं लगता है वो।
जी।
अच्छा, कहाँ से मिला?
ये सहरसा district कोसी कमिश्नरी है, यहाँ मिला, लेकिन कड़वा नहीं लगता है, ब्राउन कलर है उसका।
तो देखिए, अगर कड़वा नहीं है तो god siya नहीं है। मैं यही कहता हूँ कि अच्छा, क्या भाव मिला? ठीक है, देखिए, अगर god siya है और कड़वा नहीं लगता है तो आपको god siya वो नहीं है। god siya सिर्फ आधा ग्राम खा सकते हैं और आधा ग्राम भी ज़्यादा होता है, उससे कम ही खाया करें। और चाहें तो इसका फ़ोटो खींच के हमसे शेयर कर लें हमारे हेल्पलाइन नंबर पर, तो हम बता देंगे असली है कि नहीं है। ऐसा ना हो कि आपको नुकसान हो जाए। और अगर नहीं मिले कहीं पर तो हमारे यहाँ हेल्पलाइन नंबर से भी संपर्क कर सकते हैं, आपको असली गोंद के लिए मदद की जा सकती है।
जी, वाकई में तो कॉल कर सकते हैं और उसके बाद जो भी आपकी परेशानी है वो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। एक और दर्शक हैं, सुमन जी ने हमें कॉल किया है। सुमन जी, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका, प्रश्न कर सकती हैं आप।
हाँ, नमस्ते मैडम।
नमस्कार जी।
नमस्ते डॉक्टर साहब।
आदाब।
डॉक्टर साहब, मेरे ना माथे पे भौंह के ऊपर एक गांठ है, 3-4 साल से है वो गांठ।
अच्छा,
उसको मैंने डॉक्टर को भी दिखाया था तो उन्होंने नॉर्मल गांठ बताई है। कोई ऐसी दवाई बताओ जो बैठ जाए वहीं की वहीं।
जी।
और देखिए दवा भी है, अगर आप कोशिश करें तो जा भी सकती है। ये जो आलू उबाल लेती हैं महिलाएं, ऐसे आलू उबालिए और इसको गरम गरम ही बीच में से काट दीजिए, और जब कट जाए तो बीच में एक गड्ढा करके उसमें हल्दी भर दें। और हल्दी भी ऐसी हो, कि तेल में मिलाकर, तेल में ऐसे मिलाकर गाढ़ी सी, और वो जो आलू में गड्ढा किया है उसमें भर दें, और वो गरम आलू अपनी गांठ पर ऐसे बांध लिया करें, गरम गरम, जितना भी बर्दाश्त कर सकें। ऐसा आप करती रहिए 15-20 दिन। 15-20 दिन में अगर ये नज़र आने लगे, कम होने लगा, तो फिर आपकी ये गांठ जाती ही रहेगी। और वैसे घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कोई नुकसानदेह गांठ नहीं है। लेकिन आप महिला हैं तो महिलाओं के चेहरे पर या पेशानी पर कोई चीज़ बुरी लगती है, इसलिए आप ज़्यादा फिक्र कर रहे हैं।
जी, एक और दर्शक हैं पवन चौबे जी ने हमें कॉल किया है। पवन जी, क्या प्रश्न है आपका?
सर, पहले तो आपको नमस्ते करते हैं। हम गाजीपुर से।
आदाब।
हमारे सर ठंडी के 4 महीनों में हमारे सीने में दर्द रहता है।
जी।
ये हमने कई बार दवाइयाँ भी ली, जब तक दवा लेते हैं खाते रहते हैं थोड़ा आराम रहता है, उसके बाद फिर उसी तरह हो जाता है। केवल ये ठंडी ठंडी 4 महीने में ही दर्द करता है।
जी
जी।
दर्द होता है इनके सीने में।
जी, सर्दियों में दर्द होता है सीने में।
तो एक बार तो जांच कराना ज़रूरी है सीने की, क्यों होता है दर्द, और इसका इलाज भी बहुत अच्छा है, लेकिन जांच के बगैर आप कोई दवा ना लें। एक्सरा भी होता है इसका और दिल की जांच भी होती है। अगर ये सब करा लें तो बहुत अच्छा है। और ब्लड प्रेशर ठीक रहता है कि नहीं, या खून में चर्बी तो ज़्यादा नहीं हो गई, ये सब जांचें होती हैं। वैसे आप जैतून का सिरका लेना शुरू कर दें, 2-3 चम्मच रात को पानी में मिलाकर, और फिर देखें कि ये दर्द होता है कि नहीं होता है। अगर नहीं होता है तो फिर समझ लीजिए कि कोई ख़ास नहीं है, बहुत जल्दी आप ठीक हो सकते हैं।
जी, चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। एक और दर्शक हैं हरीश चंद जी ने हमें कॉल किया है मथुरा से। स्वागत है कार्यक्रम में। किस तरह की परेशानी आपके सामने है बताएं।
हाँ हकीम साहब नमस्कार।
जी आदाब।
हकीम साहब मेरे पैरों में दर्द है।
जी, कब से है?
जी जी,
हेलो।
बोलिए बोलिए, पूरी बात बोलिए।
हाँ हकीम साहब मेरे पैरों में दर्द है, गठिया बाय का कोई भी हो तो।
जी।
ठीक है। देखिए, पैरों के दर्द का तो जो मैं नुस्खा बताता हूँ वो बहुत कामयाब है, बहुत कामयाब है। और वो दो तरीके हैं बस उसको अच्छा करने के।
हाँ
एक तो god siya अगर मिल जाए असली, अभी किसी का फ़ोन आया था, उन्होंने नकली god siya ले लिया कहीं से। god siya वो कड़वा होता है बहुत, मैं बताता हूँ, कह रहे हैं कड़वा नहीं है। और गोंद सियाह एक काले गोंद को कहते हैं, ये इंतहाई कड़वा होता है। मैंने अपने जीवन में इतनी कड़वी चीज़ नहीं पाई, और असली जिसको मिल गया समझ लीजिए उसका काम हो गया। तो या तो वो मिल जाए god siya, और आधा आधा ग्राम सुबह शाम खाएं, पानी या बगैर चर्बी के दूध से इस्तेमाल करें। और 100 ग्राम भी अगर मिल गया तो आप फ़ायदा पहुंचा कर ही ख़त्म होता है ये 100 ग्राम भी, जब तक आपका रोग नहीं चला जाता जब तक ये ख़त्म नहीं होता। या फिर कैप्सूल टी केयर आता है, capsule T care, T for tiger, ये आप सुबह शाम एक एक लेने से भी अपने दर्द से निजात पा सकते हैं।
जी, चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। एक और दर्शक हैं, राशि जी ने हमें कॉल किया है। राशि जी बताएं, किस तरह की बीमारी है जिसने आपको घेरा हुआ है?
हेलो।
राशि जी बताएं।
हेलो, हाँ जी, नमस्कार।
नमस्ते जी, बताएं।
जी आदाब।
हकीम सर नमस्कार।
जी आदाब राशि जी, बताइए क्या सवाल?
हाँ सर, मुझे परेशानी ये है, मेरी उम्र है 46।
जी
जी जी बताएं, हम आपको सुन पा रहे हैं राशि जी।
हेलो। हेलो। तो मेरे हाँ जी, तो मैंने अपना MRI कराया था, उसमें नसें वीक आई हैं।
जी।
और मुझे उठने बैठने में इतनी परेशानी होती है कि जैसे मैं नहाती हूँ या कुछ भी मतलब बैठ जाती हूँ तो मुझे हाथों के सहारे से उठना पड़ता है। मतलब घुटनों में मेरे बिल्कुल शक्ति नहीं है किसी भी तरह की कि मैं अपने पैरों के बल पे उठ पाऊँ।
जी।
और मोड़ने में भी दिक्कत होती है, कमर में भी दिक्कत होती है मेरे।
बिल्कुल।
ठीक है राशि जी, इस उम्र में कमज़ोरी आती है। 40-45 में हमारी नसों में कमज़ोरी आती है और पार्ट्स ऑफ बॉडी में कमज़ोरी आती है। तो इससे मत घबराइए, ये एक पड़ाव है ज़िंदगी का जहां हमें अपनी यूनानी रिपेयर करानी चाहिए। अच्छा, यूनानी रिपेयर का तरीका एक तो ये घरेलू नुस्खा आप इस्तेमाल करें और आपको फ़ायदा हो जाए। कोशिश मेरी यही रहती है कि घरेलू नुस्खा कोई बता दूं। एक घरेलू नुस्खा जिसे हम गोंद स्याह कहते हैं, काला गोंद आता है, ये बहुत कड़वा होता है, असली मिल जाए अगर, नकली बहुत मिलता है। आधा आधा ग्राम सुबह शाम पानी से या बगैर चर्बी के दूध से या जूस से 2 बार खाने के बाद लिया करें। 100 ग्राम भी अगर असली मिल गया, नकली बहुत मिलता है, तो फिर आपको पहले फ़ायदा होगा फिर ये गोंद ख़त्म होगा। तो ये बहुत अच्छा गोंद है, अगर आपको मिल जाए। रॉ मटेरियल लेना और पाउडर बनाकर आप आधा आधा ग्राम खाना शुरू करें।
जी, तो उम्मीद करते हैं कि आपकी समस्या जल्द से जल्द दूर हो जाएगी। एक और दर्शक हैं, गुरुग्राम से हमें कॉल किया है जय सिंह साहब ने। जय जी, क्या सवाल है आपका?
हेलो।
जी, सवाल करें।
मेरा मैडम, मैं I am 65 year old.
आवाज़ साफ नहीं आ रही भाई आपकी।
मैं 65 साल का हूँ
जी।
जी।
और बीपी प्लस अस्थमा दो चीज़ का मैं इलाज चल रहा है मेरा। तो अस्थमा भी ज़्यादा तो नहीं है, सांस वगैरह नहीं फूलता, मगर वो पफ लेता हूँ। प्लस जो बीपी है वो भी कंट्रोल में है, उसका भी मेडिसिन चल रहा है। मैं चाह रहा था ये देसी दवा।
जी।
ठीक है, एक एक चीज़ का इलाज करिए आप। पहले अस्थमा से निपट लीजिए। अस्थमा इस वक्त बहुत परेशानी वाला है क्योंकि हमारे पूरे दुनिया में एक बीमारी चल रही है जो अस्थमा वाले को सबसे पहले परेशान करती है। तो एक तो गर्म पानी 5 बार पिया करें, और देसी नुस्खा एक बता देता हूँ आपको, वो आप ख़ुद बनाकर और इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। खट्टी चीज़ें छोड़ दें बिल्कुल। और देखिए, सपिस्तान, उन्नाब और अलसी 100-100 ग्राम ख़रीद लें। और आपके किचन में होते हैं पीपलें, पीपलें लीजिए 30 ग्राम, इसमें मिलाकर पाउडर बनाएं और 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम खाया करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है।